Hello friends, welcome back. आज हम मानसून की एक और स्पेशल डिश लेकर आपके साथ हाज़िर हुए हैं। तो रेसिपी को ध्यान से देखिएगा और एंड तक मेरे साथ बने रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने चने की दाल ली है और उसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अब हम इसको कुकर में डालेंगे। आप पानी के साथ ही इसको कुकर में डाल दें, क्योंकि मैंने इस दाल को पहले ही वॉश किया हुआ है, तो मैं इसको पानी के साथ ही कुकर में डाल रही हूँ। अब हम इसमें एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकती हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाती हैं तो आप ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर डाल लें। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आ, मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि दाल को उबलने के लिए थोड़ा ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। तो हमें इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और कुकर की लिड लगाकर हम इस दाल को उबलने के लिए रख देंगे। हमें दाल बिल्कुल सॉफ्ट चाहिए, यानी इतनी सॉफ्ट होनी चाहिए कि ये अच्छी तरह मैश हो जाए। तो आप अपने हिसाब से दो तीन या जितनी भी सीटी में आपकी दाल गले उतनी सीटी लगाकर इसको अच्छी तरह बॉईल कर लें। तो यहाँ पर देखिए दाल हमारी अच्छी तरह बॉईल हो गई है। मैं इसको स्पून की हेल्प से मैश कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको आ, मिक्सी में भी चला सकती हैं, पर इसका बारीक पेस्ट ना बनाएं, इसको मोटा ही ग्राइंड करें। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको स्पून से मैश कर लिया है। अब हम एक पैन में एक टेबलस्पून ऑयल लेंगे और ऑयल गर्म होने पर इसमें आधा टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। और मैंने दो लाल मिर्च ली हैं जिसका मैंने बीज निकाल दिया है, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको भूनेंगे। और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की चॉप प्याज ली है, इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको हम फ्राई करेंगे। हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। एक हरी मिर्च काट कर भी मैंने इसमें मिला दी है और अब हम इसको चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो जब हमारी प्याज अच्छी तरह कुक हो जाएगी, यानी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी, तो अब हम इसमें जो हमने दाल उबाल कर मैश करके रखी थी वो डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दाल भी इसमें डाल दी है और इसको अच्छी तरह दाल डालकर हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इसी से आपको मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने दाल को डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें सूखा हुआ पुदीना हाथों से क्रश करके डालेंगे। सूखे हुए पुदीने की खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है, तो कोशिश करके ये ज़रूर डालें। तो आप यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लें। अगर आप पतला भुर्ता चाहती हैं तो इसमें आप थोड़ा सा पानी और डाल दें, और अगर आपको थोड़ा टाइट भुर्ता पसंद है तो आप इसको ऐसे ही रहने दें। मुझे थोड़ा पतला भुर्ता पसंद है तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और उसको दो मिनट के लिए कुक कर लिया है। तो देखिए हमारा भुर्ता बनकर तैयार है। हम इसको ताज़े पुदीने की पत्ती, आप इस भुर्ते को रोटी पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसका टेस्ट भी बिल्कुल आलू या बैंगन के भुर्ते से डिफरेंट होगा। तो अगली बार आप इस भुर्ते को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपका भुर्ता कैसा बना है। मैंने अपने चैनल पर मानसून की और भी रेसिपीज़ डाली हैं, उसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। और अगर आप कोई और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो उसके बारे में मुझे ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।